Hello friends, अगर आपने ई श्रम कार्ड बनवा लिया है और उसे आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आज की इस video में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने घर बैठे मोबाइल से ई श्रम कार्ड को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो video को लास्ट तक जरूर देखें, बिल्कुल भी skip ना करें। साथ ही इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आने वाली video को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। ई श्रम कार्ड को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर आप किसी भी ब्राउज़र को ओपन करेंगे तो यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेता हूँ। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद सर्च बार में टाइप करेंगे ई श्रम। टाइप करने के बाद हम सर्च करेंगे। अब आपके सामने दूसरे नंबर की वेबसाइट आ जाएगी e shram dot G O V dot in, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और आप ई श्रम की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक सेक्शन देखने को मिल जाता है रजिस्ट्रेशन इज टोटली फ्री। इसके नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ऑलरेडी रजिस्टर्ड अपडेट, तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं Aadhaar link mobile number is preferred. यहाँ पर आपको आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर को टाइप करना है। नीचे आपको मिल जाता है कैप्चा कोड। जिस तरीके का आपको कैप्चा कोड दिख रहा है उसी तरीके से आपको कैप्चा कोड को टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है सेंड ओटीपी का, इस पर क्लिक करेंगे। अब आपने जो भी मोबाइल नंबर टाइप किया था उस पर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने अपडेट प्रोफाइल का पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आधार नंबर, जो भी आपका आधार नंबर है वो यहाँ पर टाइप करेंगे। इसके नीचे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, फिंगरप्रिंट, I R I S, O T P. यहाँ पर ओ टी पी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे आपको कैप्चा कोड देखने को मिल जाता है। जिस तरीके को आपको कैप्चा कोड दिख रहा है उस तरीके से आपको टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करते ही आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। वैलिडेट पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और आपकी ई श्रम कार्ड की डिटेल्स निकल कर आ जाएगी। तो यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है अपडेट ई के वाई सी इन्फॉर्मेशन, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, अपडेट प्रोफाइल और नीचे आपको मिल जाता है डाउनलोड uan card. तो यहाँ पर अपने uan card को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड uan card के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने uan card आ जाएगा और ऊपर की ओर आपको ऑप्शन मिल जाता है डाउनलोड uan card, इस पर क्लिक करेंगे। डाउनलोड uan card पे क्लिक करते ही आपका ई श्रम कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप ई श्रम कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको video अच्छी लगी तो video को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही टेक्निकल video देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।